How to work super computer number one, प्रसंस्करण, प्रोसेसिंग। सुपर कंप्यूटर एकाधिक प्रोसेसरों का उपयोग करता है, जो बड़े और जटिल कार्यों को संचालित करते हैं। ये प्रोसेसर एकाधिक कार्यों को संपन्न करने में सक्षम होते हैं। नंबर टू, संचयन, स्टोरेज। सुपर कंप्यूटर में बड़ी संख्या में डेटा को संचित करने के लिए विशेष रूप से तैयार किए गए उच्च क्षमता वाले संगठन इस्तेमाल किए जाते हैं। Number three, program program. Super computer में एकाधिक प्रोसेसर्स पर एकाधिक कार्यों को संपन्न करने के लिए कंप्यूटर प्रोग्राम इस्तेमाल किए जाते हैं। ये प्रोग्राम तब होते हैं जब आप अपने कंप्यूटर पर समाचार पढ़ते हैं, वेब सर्फिंग करते हैं या खेल खेलते हैं। नंबर फोर, समय विभाजन, टाइम शेयरिंग। कई उपयोगकर्ताओं को एक साथ एक ही सुपर कंप्यूटर का उपयोग करने की अनुमति है, इसे समय विभाजन कहते हैं। नंबर फाइव, संचार, कम्युनिकेशन। सुपर कंप्यूटर के अंदर विभिन्न प्रोसेसर और संगठनों के बीच संचार को बढ़ावा देने के लिए उच्च क्षमता वाले नेटवर्क का उपयोग किया जाता है। सुपर कंप्यूटर एक बहुत ताकतवर और तेजी से काम करने वाला कंप्यूटर होता है, जो लाखों और करोड़ों केंद्रीय प्रोसेसिंग यूनिट्स सीपीयू का उपयोग करता है। इसके माध्यम से विशेष गणना और परिसंचय कार्यों को आसानी से किया जा सकता है। सुपर कंप्यूटर के कुछ मुख्य विशेषताएं हैं। बहुत अधिक संख्या के प्रोसेसर। सुपर कंप्यूटर में लाखों या करोड़ों सीपीयू होते हैं, जो साथ मिलकर गणना का काम करते हैं। उच्च दर। सुपर कंप्यूटर अत्यधिक तेजी से गणना कर सकते हैं, जिससे कठिन वैज्ञानिक समस्याओं को हल करने में मदद मिलती है। परिसंचय। सुपर कंप्यूटर समान धारा प्रणाली के कई कंप्यूटरों को जोड़कर बनाया जाता है, जिससे उच्च प्रोसेसिंग शक्ति मिलती है। विशेष क्षेत्रीय तकनीक। यह वैज्ञानिक अनुसंधान, मॉडलिंग और अनुमान के क्षेत्र में उपयोग होता है। सुपर कंप्यूटर का उपयोग मौजूदा समस्याओं के समाधान, खोज, मॉडलिंग, विज्ञान, वायुमंडल अनुसंधान, नई दवाओं का खोज, जैव विज्ञान, मौसम पूर्वानुमान और अन्य क्षेत्रों में किया जाता है। सुपर कंप्यूटर को उपयुक्त प्रोग्रामिंग, शक्तिशाली अनुसंधान और समर्थ अनुप्रयोग के साथ चलाया जाता है।